दोस्तों साथियों को मेरा नमस्ते, मैं हूँ शाले नी वर्मा, आप सबकी दोस्त, बहुँत सारे ढेरो सारे यंत्र बनाना आपको सिखा रही है ताकि आप अपने जीवन को बना सके थोड़ा सा आसान, आज आपको इक ऐसा यंत्र बनाना सिखा रही हूँ, जो स्टूरेंट के लिए useful है यानि कि इस यंत्र को या तो students बना सकते हैं खुद या फिर mother, father कोई भी बनाकर student को ये यंत्र तयार करके दे सकते हैं ये यंत्र क्या करेगा ये यंत्र देगा memory, focus, concentration, increase कर देगा student को क्या चाहिए भाई focus पूरा पढ़ाई में रहे इदर उदर दिमाग ना जाए जो पढ़ा है वो याद रहे एक्जाम्स हो तो एक्जाम्स में अच्छा वो जो याद है वो सारा एक्जाम में उतार के आ जाए मतलब ऐसा student बन जाए जो computer जैसा हो जिसको एक वार जिसने पढ़ लिया तो सब कुछ याद हो गया तो आज मैं ऐसा ही यंत्र बनाना सिखा रही हूँ जो special है students के लिए और ये यंत्र आपके पास रहेगा तो समझ लीजिए कि आप जो भी पढ़ रहे हैं वो आपको याद तो रहेगा ही आप एक्जाम्स में भी बहुत अच्छा इससे कर पाएंगे यानि कि बुद्धी की देवी सरस्वती का यंत्र है इस यंत्र को अपने पास रखने से आप बहुत अच्छा एक्जाम में studies में कर पाएंगे विरिविधान पूरा बताओंगी आप कैसे इसको शुरू करेंगे कैसे क्या कर रहा है सारी चीज़ें पहले बनाना सिखाती हू याद रखिएगा स्टूडेंट्स खुद भी बना सकते हैं स्टूडेंट अगर समय मिलता है तो थोड़ा सा टाइम निकालके इस यंत्र को खुद भी रोज बनाएंगे तो मदर फादर चाहें तो अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं किसी भी दिन बना लें नहां दो क दिया जला लें मता सरस्वती का नाम लें मता सरस्वती को प्रडाम करते हुए इस यंत्र को आप बनाना शुरू कर देंगे कैसे यंत्र बनेगा white plain paper पे आपने ये ऐसा कर दिया boxes बनाए, चार boxes बनेंगे ऐसा आपका box बन गया box बनने के बाद आप क्या करेंगे first 8 number, 8 number 91 number 7, 7 number 13, 13 number 75, 5 पिचत्त, फिस साथ, 7 number 3, 98 इतना लिखलिया 6, 91, 75, 6 पिचत्त, 75, 13, 8 and 3 ये आपका बन गया यंत्र असान यंत्र है, अराम से बना सकते हैं पर ऐसा नहीं है कि एक बार यंत्र बना लिया और हो गया ऐसा नहीं है, थोड़ा सा महनत भी करनी पड़ेगी यंत्र भले ही आसान है, लेकिन यंत्र को भी सिद्ध किया जाता है जब यंत्र सिद्ध हो जाते हैं, तभी आपके लिए अच्छा काम करते हैं तो या तो सिद्ध किये हुए आप यंत्र लेते हैं और या फिर आप खुद उनको बना कर सिद्ध करते हैं आप अगर चाहें, तो ये यंत्र जैसे मैंने कुबेर कार्ड बनाये हुए हैं, उस तरह के मैंने ये यंत्र बनाये हैं, इस यंत्र को मैंने ऐसे कार्ड पे बनाया है, सिद्ध किये हुए हैं, आप चाहें, तो ये यंत्र आप मुझसे ले सकते हैं, जैसा कुबेर कार्ड है, सेम उसी तरह का ये यंत्र है, ये मैंने स्टूरेंट्स के लिए कार्ड बनाया है, बहुत सारे स्टूरेंट्स के लिए मेरे पास हमेशा आता था कि आप स्टूरेंट्स स्पेशल कुछ बना के दीजिए, जिससे स्टूरेंट्स को आराम हो, तो मैंने ये जो कार्ड है ने student card बनाए हैं, इस card में मैंने ये यंत्र जो आपको बनाना सिखाया है, ये यंत्र भी मैंने इसमें दिया है, साथ में इसमें मंत्र भी लिखा हुआ है, आप चाहें तो उस मंत्र को जाप भी कर सकते हैं, दूसरी साइड मैंने switch words भी लिखे हुए हैं, जो आपको exams में, आपके studies में हर तरह से help करेंगे तो जो लोग purchase करना चाहें वो लोग ये student card मुझसे मेरे number पर WhatsApp message भेज कर इस card को आप purchase कर सकते हैं सेम यही यंत्र जो मैं बनाना आपको सिखा रही हूँ मैंने इस पर बना कर अभिमंत्रति यंत्र मेरी तरफ से आपको दिये जाते हैं तो ये तो हो गया card अब आप इसमें क्या करेंगे जो लोग चाहें वो WhatsApp करके आगे pursue करें student card के लिए और जो लोग खुद अपना बनाना चाहें तो मैं हमेशा बनाना भी सिखाती हूँ ताकि मेरे उपर ही आप depend ना रहें कि आप मेरा card लेंगे तभी बच्चे कुछ अच्छा कर पाएंगे ऐसा बिल्कुल नहीं है आप भी अगर मेहनत करेंगे तो आप बनाकर अपने student अपने बच्चे के लिए कर सकते हैं तो आपने ये यंत्र बना लिया ये जो यंत्र है आपको बनाना है 4000 एक यंत्र नहीं बनेगा 4000 की संख्या में यंत्र बनेगे एक दिन में बनाना नहीं है जितने भी दिन में आप ये यंत्र बना सकें 4000 की संख्या आपको पूरी करनी है पर डे आप जितने का target लेना चाहें आप खुड decide कर लें यंत्र साधना इतनी आसान नहीं होती इतनी आसान होती तो बस कागज में चार लाइने खीच के हर को ही अपनी पॉकेट में रख लेता इतनी आसान नहीं है यंत्र साधना मगर effective बहुत है थोड़ा सा मेहनत कर लिया थोड़ा सा दिन का समय निकाल लिया तो समझ लीजी आप अच्छा कर पाएंगे तो आपको बनाने है 4000 यंत्र डेली एक निश्चित संख्या में यंत्र अपना बनाना शुरू कर दे 4000 यंत्र जब आपके बन जाएंगे तब जितने भी यंत्र आपके पास है वो सारे यंत्र आप जल में प्रवाहित कर देंगे यनि की 4000 जब आपने बनाए है तो जो लास्ट वाला यंत्र आपका बचा बना 4000 जो यंत्र होगा वो वाला यंत्र रहेगा स्टूडिन्ट के पास में बाकि सभी यंत्र माता सरस्वती का नाम लेते उए आप जल में प्रवाहित कर देंगे और आखरी वाला जो यंत्र है उसको फिर आप और धूब दिया दिखा कर माता का नाम लेने के बाद कि मेरे बच्चे को एक्जामस में सब अच्छा हो, स्टडीज में सब अच्छा हो, आप उस यंत्र को या तो बच्चे के गले में धारन क आते हैं तो आप बच्चे के पास में जहां वो पढ़ता है या उसके पास में उसकी पॉकेट में इस यंत्र को रख देंगे, यंत्र उसके एनरजी फील्ड में रहेगा, उसको रिजल्ट मिनेगा, तो साथी वो यह है, एक्जाम के लिए, बच्चों की स्टडीज के लिए फोकस, मैमोरी, हर चीज के लिए, यानि स्टूडेंट से रिलेटेड जितने भी इस्यूज हैं, बच्चे अच्छा करें, अवल रहें, फरस्ट आएं, उन सारी चीजों को इसमें कवर किया हुआ है, जो लोग नहीं बना पाते हैं, वो इस तरह से मेरे पास से बनाए हैं, आप लोग को बहुत अच्छा result मिल रहा है, इसी तरह से ये student card भी मैंने बनाए हैं, इन से भी आपको बहुत अच्छा result मिलेगा, जितने भी cards या यंत्र आप मेरे पास से लेते हैं, सभी अभी मंत्रित होते हैं, तो आप इसको भी order करके ले सकते हैं, उमीद कर आज का वीडियो सब लोग पसंद करेंगे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक नमस्ते